Good morning, welcome to my YouTube channel. Guys, आज की वीडियो में मैं बात करूंगा कि कैसे आधुनिक जीवन शैली, जिसने कई मायनों में हमारी ज़िंदगी को बहुत सुविधाजनक बनाया है, वहीं इसने हमारे लिए कुछ परेशानियां भी पैदा की हैं। तो ऐसी ही एक परेशानी है पुरुषों में बढ़ती संतानहीनता। दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा मामले ऐसे देखे जा रहे हैं कि पुरुषों में संतानहीनता बढ़ रही है।
क्या आप संभोग की इच्छा की कमी से जूझ रहे हैं? पत्नी के पास जाते हैं लेकिन संभोग करने का मन नहीं करता है, स्ट्रेस में रहते हैं, परेशान रहते हैं। देखिए, ऐसा होता है टेस्टोस्टेरोन के लेवल के कम होने की वजह से, जो कि आपके अंदर पाया जाने वाला एक हार्मोन है। तो दोस्तों, सॉल्यूशन है ये वी ट्रिप कैप्सूल, जो कि आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल को बैलेंस करते हैं। वी ट्रिप कैप्सूल, जिसके अंदर एक कैप्सूल के अंदर है 500 मिलीग्राम गोखरू। गोखरू एक नेचुरल तरीका है जिससे आप अपने टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज ही मंगाइए, दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करिए और मंगाइए ये वी ट्रिप कैप्सूल।
तो आज की वीडियो का टॉपिक रहेगा कि पुरुषों में संतानहीनता के क्या कारण होते हैं और कैसे आधुनिक जीवन शैली ने पुरुषों में संतानहीनता के कारणों को बढ़ावा दिया है, और तीसरे आयुर्वेद इस विषय में क्या कहता है। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो पहली बात, पुरुषों में संतानहीनता के क्या कारण हो सकते हैं। दोस्तों, पुरुषों में संतान पैदा करने के लिए प्रकृति ने बनाया है वीर्य। वीर्य के अंदर होते हैं शुक्राणु और शुक्राणु ही बच्चा पैदा होने के लिए जिम्मेदार होते हैं। वीर्य में उपस्थित ये शुक्राणु जो होते हैं, इनके तीन मानक ऐसे होते हैं जिससे ये निर्धारित होता है कि ये पुरुष संतान उत्पन्न करने में सक्षम है या नहीं। तो पहली चीज़ है वीर्य में शुक्राणुओं की संख्या। वीर्य में जितने ज़्यादा शुक्राणु होते हैं उतना ही ज़्यादा उस वीर्य को उत्तम माना जाता है। दूसरा मानक होता है शुक्राणुओं का आकार प्रकार यानी मॉर्फोलॉजी। अगर शुक्राणु देखने में माइक्रोस्कोप से सही नज़र आते हैं, उनमें एक हेड होती है, एक बॉडी होती है, एक टेल होती है और उनकी मॉर्फोलॉजी यानी आकार प्रकार सही होता है, तो हम मानते हैं कि ये शुक्राणु सही हैं और ये शुक्राणु बच्चा पैदा करने में सक्षम है। कम से कम वीर्य में उपस्थित कुल शुक्राणुओं का 50% शुक्राणु सही होने चाहिए। तीसरा मानक होता है दोस्तों शुक्राणुओं में तैरने का गुण होना। जी हाँ दोस्तों, शुक्राणुओं के अंदर तैरने का गुण होना ज़रूरी है क्योंकि शुक्राणु को तैर कर ही अंडे तक पहुंचना होता है। अगर वीर्य में उपस्थित कुल शुक्राणुओं के 50% से भी कम शुक्राणु तैरने में सक्षम नहीं होते हैं तो हम ये मानते हैं कि ये वीर्य अच्छा नहीं है। यानी बच्चा पैदा करने के लिए ज़रूरी है कि 50% से ज़्यादा शुक्राणुओं में तैरने का गुण होना चाहिए और इस गुण को कहते हैं मोटिलिटी। तो इस तरह से शुक्राणुओं की तीन चीज़ें होती हैं जो एक पुरुष को संतान पैदा करने के लायक बनाती हैं। पहला, वीर्य में शुक्राणुओं की संख्या, दूसरे शुक्राणुओं का सही आकार प्रकार और तीसरे शुक्राणुओं में तैरने का गुण होना।
अब जानते हैं कैसे आधुनिक जीवन शैली के कारण पुरुषों में संतानहीनता के मामले बढ़ रहे हैं। दोस्तों, इसकी वजह है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारा समय बैठकर बीतता है और इसका सीधा असर शुक्राणु बनने की क्रिया यानी स्पर्मेटोजेनेसिस पर पड़ता है। दोस्तों, प्रकृति ने टेस्टिस को शरीर से बाहर इसलिए बनाया ताकि वहाँ का टेम्परेचर थोड़ा सा शरीर के टेम्परेचर की तुलना में कम रह सके, क्योंकि स्पर्मेटोजेनेसिस यानी शुक्राणु उत्पादन की प्रक्रिया तकरीबन साढ़े पैंतीस डिग्री सेल्सियस तक ही संभव है, उससे ज़्यादा पर संभव नहीं है।
क्या आप छोटे लिंग से परेशान हैं? आपके लिंग का साइज़ कम है, लंबाई कम है, मोटाई कम है, लिंग में टेढ़ापन है, तो उसके लिए विकल्प है आपके सामने ये चार्जिंग वाला पंप, जिससे आपको एक्सरसाइज करनी है, ऑयल से मालिश करनी है, जिससे फ़ायदा ये होता है कि लिंग की लंबाई बढ़ेगी, मोटाई बढ़ेगी, लिंग का टेढ़ापन दूर होगा। ये चार्जिंग वाला पंप आप हमारे से मंगाइए, दिए गए नंबर पर कॉल करिए।
तो इससे क्या होता है कि अगर वहाँ का टेम्परेचर बढ़ता है यानी टेस्टिस के आसपास का टेम्परेचर बढ़ता है तो स्पर्मेटोजेनेसिस की क्रिया सीधे तौर पर प्रभावित होती है, शुक्राणु कम बनते हैं, उनका आकार प्रकार ख़राब रहता है और उनमें तैरने के गुण का भी अभाव रह सकता है। तो दोस्तों, ज़रूरी है कि आप अपने जीवन शैली को बदलिए और अपने समय को इस प्रकार से रेगुलेट कीजिए कि अगर आपका समय ज़्यादातर बैठे हुए भी गुजर रहा है तो आप कुछ समय इस तरह भी गुजारें जिसमें वॉकिंग, चलना फिरना या फिर हल्की फुल्की फिजिकल एक्सरसाइज शामिल हो। दोस्तों, ख़ासतौर से उन लोगों को इस बारे में ध्यान देने की ज़रूरत है जो ऑफिस में काम करते हैं या फिर ट्रक ड्राइवर हैं जो लंबे समय तक ड्राइविंग सीट पर बैठे रहते हैं। अब तीसरा पॉइंट जानते हैं आयुर्वेद इस विषय में क्या कहता है। दोस्तों, आयुर्वेद कोई भी स्वास्थ्य संबंधी विषय हो उस पर अपनी बेबाक राय रखता है और आयुर्वेद का तो एक पूरा अंग ही वाजीकरण नाम से इस पर समर्पित है कि कैसे पुरुषों को ज़्यादा से ज़्यादा संतानोत्पत्ति में सक्षम बनाया जा सके। तो दोस्तों, खैर हम ज़्यादा बड़ी बात नहीं कर रहे, संक्षेप में जानते हैं कि आयुर्वेद इस विषय में क्या कहता है। तो इसके लिए आचार्य Charaka ने 10-10 जड़ी बूटियों के दो वर्ग बताए हैं। एक है Shukrajanan Mahakashaya और दूसरे हैं Shukrashodhan Mahakashaya. तो Shukrajanan Mahakashaya में 10 जड़ी बूटियां हैं, वो कौन-कौन सी हैं मैं आपको उनके नाम बता देता हूं। वो जड़ी बूटियां हैं Jeevaka, Rishabhak, Kakoli, Ksheerkakoli, वन मूंग, वन उड़द, Meda, शतावरी, जटिला और कुलिंग। ये 10 जड़ी बूटियां Shukrajanan यानी स्पर्मोपोइटिक मानी जाती हैं, स्पर्मेटोजेनेसिस को बढ़ाती हैं। दूसरी 10 जड़ी बूटियां शुक्र शोधन मानी गई हैं और ये स्पर्म को प्योरीफाई करती हैं, सीमेन को। यानी पहली 10 जड़ी बूटियां वो हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा वीर्य बढ़ाएंगी और ये वाली 10 जड़ी बूटियां वो हैं जो मैं बताने जा रहा हूं जिनके सेवन से अच्छे शुक्राणुओं का उत्पादन होगा।
ये है कूठ, एलवा, कायफर, samudraphena, कदम्ब का गोंद, ईख, कांडेक्षु, ताल मखाना, वसुक और खस। तो दोस्तों ये इनके संस्कृत नाम हैं, मैं आपको इनके वैज्ञानिक नाम भी बता देता हूँ। लेकिन इसमें ध्यान रहे कि चूंकि Charaka संहिता आपसे हज़ारों साल पहले लिखी गई थी, तो कुछ जड़ी बूटियों के नाम को लेकर वैज्ञानिकों में मतभेद है कि आधुनिक समय में इनको कौन सी जड़ी बूटी माना जाए। Jeevaka का नाम वैज्ञानिक रूप से माना गया है मेलेक्सिस एक्यूमिनाटा नाम के पौधे से इसको समतुल्य माना गया है। Rishabhak, मनिल कैरा हेक्सेंड्रा, Kakoli, फ्रिटिलेरिया रॉयले, Ksheerkakoli, रोजोइया परपूरिया, Mudgaparni और Mashaparni, ये दोनों दालें हैं। Mudgaparni और Mashaparni, Mashaparni उड़द की दाल और Mudgaparni मूंग की दाल है। Meda, इसको कुछ लोग दालचीनी मानते हैं, वहीं कुछ लोग पोलीगोनेटम नाम का पौधा मानते हैं। और Vridharuha के बारे में लगभग सबकी राय है कि शतावरी है। जटिला Jatamansi है। Kulinga के बारे में भी लोगों में मतभेद है, कुछ लोग इसको रूस एक्यूमिनाटा नाम का पौधा मानते हैं, वहीं कुछ लोग इसको स्पैरो यानी कि चिड़िया का मस्तिष्क भी मानते हैं। Shukrashodhan जो गण हैं, जिसमें मैंने आपको बताया था कूठ आदि हैं, तो इनके वैज्ञानिक नाम जो वैज्ञानिकों ने माने हैं, कूठ का है Saussurea lappa, एलवा का BRunus cerasus, katphala का Myrica nagi, समुंदर फेन का सीपिया ऑफिसिनेलिस, कदम के गोंद का के बारे में कोई दो राय नहीं है कि Anthocephalus indicus है। और इक्षु Sugarcane है, कांडेक्षु ये Saccharum spontaneum है। और उसके बाद जो लास्ट के दो हैं जिनमें है ताल मखाना, वसुक और एक और है खस, तो इनके बारे में भी ज़्यादा अलग मत नहीं है। ताल मखाना आप जानते हैं Astercantha longifolia है, वसुका इंडिगोफेरा और उशीरा माना जाता है, ये खस है। तो दोस्तों इस तरह से ये 20 टोटल जड़ी बूटियां हैं, इनके बारे में फिर किसी और वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।